इतने सारे कॉंडम्स क्या कर रहे हैं इस आश्रम के अंदर और वो बाबा के आश्रम में जा पहुंटी जब लड़की पकड़ में आई तो वो भयानक नशे में थी इस वीडियो को पूरा देखें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर धोंगी बाबाओं को एक्सपोस परिंग अकेले बात करने के लिए जब मैंने इसको ब इतने पड़े, इतने ताले, इतनी तिजोरिया, इतने सारे लोग, अफीम गांजे की बदबू, इतने सारे इंजेक्शन, इतने सारे कॉंडम्स क्या कर रहे हैं इस आश्रम के अंदर, क्या प्रशातन अंदर जाकी देखनी सकता कि अंदर क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा सब को बाहर निकाल के मेडिकल करवाया जाए एक एक औरस स्कार्व कर वाद्व लक्त निकलती है नग्त ऑस्या डूसरे के साथ कनेक्टीड है वने के लिए सेर चलते सुबह चार बजे विरिंद्र देव दिश्रीता सुब्सछा के मेरे पास कि नंद किसोर रोजी को समर्पित कर दो अब हम तो उसको भगवान समझते थे हमें थोड़ी पता था कि यह वो है तो हमने रोजी को वहां समर्पित कर दिया और नहीं मैंने उससे पूछा कि जी आप ने कहा कि जब यह 18 साल की हो जाएगी और जब यह कहेगी तो समर्पित कर तो उसने मुझे कहा कि 9 नंद किसोर 18 साल से पहले कन्या को माबाप समर्पित कर सकते माभयाप का अधिकार होता है तो आप तो वो हम तो बह घुमान के रूप गवान के लुप में देखते तो इसलिए हमम मैं अन्य और मेरी ओंधर पन उसको समर्पित कर दिया समर्पित करन ने निदिया अब 2016 में जनुवरी में यहां स्टेडियम बना रखा अंदर साथ साथ ताड़ों के अंदर हमें मिलवाया उससे उससे हमें बात नहीं करने दीगी अच्छा हुआ हम ने उसको घ्ले है एक जब मिलने आये तो तीन चार गंटे हमें मिलाने में लगा दिया उसको पता करा कवि कई लाज करा रहे कभी कुछ करा रहे इस तरह एस त₂-जॉंडे से मिलवाया मिलवाया तो फिर हमने कभा बेटे यहां भगवान का पाट समझेया पट निय यहां सैतान का पार्ट है, यह रावन का पार्ट है, यह सूर का पार्ट है